अकाल मृत्यु वो मरे जो काम करे चंडाल का, काल उसका क्या बिगाड़े जो भक्त हो महाकाल का। दोस्तों, इस वीडियो में आपको हम घर बैठे 12 ज्योतिर्लिंग के दर्शन कराएंगे। सबसे पहले नाम आता है सोमनाथ महादेव का। somnath jyotirlinga गुजरात के सौराष्ट्र क्षेत्र में स्थित सोमनाथ ज्योतिर्लिंग को पृथ्वी का पहला ज्योतिर्लिंग माना जाता है। यहाँ पर देवताओं द्वारा बनाया गया एक पवित्र कुंड भी है जिसे सोमकुंड या पापनाशक तीर्थ कहते हैं। यहीं पर भगवान श्री कृष्ण ने अपनी लीला को समाप्त किया था। अब बात करते हैं दूसरे ज्योतिर्लिंग जिसका नाम है मल्लिकार्जुन महादेव। मल्लिकार्जुन महादेव ज्योतिर्लिंग आंध्र प्रदेश में कृष्णा नदी के तट पर श्रीशैल नाम के पर्वत पर स्थित है। यहीं पर गणेश भगवान ने अपने माता-पिता की प्रदक्षिणा की थी, जब कहा गया था कि जो सबसे पहले पृथ्वी का चक्कर लगा के आएगा उसकी शादी पहले होगी। तीसरे नंबर पर नाम आता है mahakaleshwar jyotirlinga. मध्य प्रदेश में स्थित उज्जैन में mahakaleshwar jyotirlinga स्थित है। ये एकमात्र दक्षिणमुखी ज्योतिर्लिंग है। यहाँ प्रतिदिन होने वाली भस्म आरती विश्व भर में प्रसिद्ध है। हर एक व्यक्ति चाहता है तकदीर मुझे ले चल महादेव की नगरी में, महादेव की नगरी में। चौथे नंबर पर नाम आता है ओमकारेश्वर महादेव का। ओमकारेश्वर ज्योतिर्लिंग मध्य प्रदेश के मालवा क्षेत्र में शिव का यह पावन धाम स्थित है। इंदौर शहर के पास जिस स्थान पर यह ज्योतिर्लिंग है उस स्थान पर नर्मदा नदी बहती है और पहाड़ी के चारों ओर नदी बहने से यहाँ ओम का आकार बनता है। अब बात करते हैं पांचवें नंबर पर आते हैं हमारे केदारनाथ। केदारनाथ स्थित ज्योतिर्लिंग उत्तराखंड में हिमालय की केदार नामक चोटी पर स्थित है। बाबा केदारनाथ का मंदिर बद्रीनाथ के मार्ग में स्थित है। केदारनाथ समुद्र तट से 3584 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। यहीं पर 2013 में बहुत बड़ी बाढ़ आई थी। छठवें नंबर नाम आता है भीमाशंकर महादेव। भीमाशंकर ज्योतिर्लिंग महाराष्ट्र के पुणे जिले में सह्याद्री नामक पर्वत पर स्थित है। यहीं से भीमा नदी भी निकलती है। यह दक्षिण पश्चिम दिशा में बहती हुई रायचूर जिले में कृष्णा नदी से जा मिलती है। यहाँ भगवान शिव का प्रसिद्ध ज्योतिर्लिंग है जिसे हम भीमाशंकर ज्योतिर्लिंग के नाम से जानते हैं। सातवें नंबर पर आते हैं बाबा विश्वनाथ। बाबा विश्वनाथ का यह ज्योतिर्लिंग उत्तर प्रदेश की धार्मिक राजधानी माने जाने वाली वाराणसी शहर में स्थित है। 1777 से 80 में इंदौर की महारानी अहिल्याबाई द्वारा इस मंदिर का जीर्णोद्धार करवाया गया था। अहिल्याबाई होलकर ने इसी परिसर में विश्वनाथ मंदिर बनवाया, जिस पर पंजाब के महाराजा रणजीत सिंह ने सोने का छत्र चढ़वाया था। आठवें नंबर आते हैं त्र्यंबकेश्वर महादेव। त्र्यंबकेश्वर महादेव महाराष्ट्र के नासिक जिले में स्थित हैं। त्र्यंबकेश्वर ज्योतिर्लिंग के निकट ब्रह्मगिरी नाम का पर्वत है। इसी पर्वत से गोदावरी नदी शुरू हुई है।
ये थे हमारे त्र्यंबकेश्वर महादेव। अब बात करते हैं हम नौवें नंबर पर नाम आता है वैद्यनाथ महादेव का। baiddhnath jyotirlinga झारखंड प्रांत के संथाल परगना में जसीडीह रेलवे स्टेशन के करीब स्थित है। धार्मिक पुराणों में शिव के इस पावन धाम को चिताभूमि भी कहा जाता है। कहते हैं कि baiddhnath jyotirlinga का जो जाप करते हैं वो भवसागर से पार हो जाते हैं। दसवें नंबर नाम आता है हमारे नागेश्वर महादेव। nageshwar jyotirlinga गुजरात के बड़ौदा क्षेत्र में गोमती द्वारका के करीब स्थित है। धार्मिक पुराणों में भगवान शिव को नागों का देवता बताया गया है और नागेश्वर का अर्थ होता है नागों का ईश्वर। द्वारकापुरी से nageshwar jyotirlinga की दूरी सत्रह मील है। कितनी? सत्रह मील। ग्यारहवें नंबर पर आते हैं रामेश्वरम। भगवान शिव का यह ग्यारहवां ज्योतिर्लिंग तमिलनाडु के रामनाथम नामक स्थान में स्थित है। रामेश्वर तीर्थ को ही सेतु बंध तीर्थ भी कहा जाता है। मान्यता है कि इस ज्योतिर्लिंग की स्थापना भगवान राम ने की थी। भगवान राम की द्वारा स्थापित किए जाने के कारण इस ज्योतिर्लिंग का नाम रामेश्वरम कहा जाता है। अब बात करते हैं जो आखिरी नंबर पर आते हैं घृष्णेश्वर महादेव। घृष्णेश्वर महादेव महाराष्ट्र के संभाजी नगर के समीप दौलताबाद के पास स्थित हैं। भगवान शिव के 12 ज्योतिर्लिंग में से यह अंतिम ज्योतिर्लिंग है। इस स्थान को शिवालय भी कहा जाता है। तो दोस्तों ये थे 12 ज्योतिर्लिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।